मोधी जी आप हमको लगता है कि उठे नहीं होंगे क्योंकि खबर मिल रही है पोलिंग का खबर भी आ रहा है कई राज्यों में सवाया हो रहा है और पांच में एक भी राज्यों में भारती जन्ता पार्टी नहीं आ रही है पूरे भारती जन्ता पार्टी में आप चले जाए है 24 की पूरी फिला माने दीजे विपक्ष भी नहीं बनने वाला है मैं दावे के साथ बात कह रहा हूं कि जिसका घर सिसा का होता है और कभी दूसरे घर पर पथर नहीं फेगते भारती जंता पाटी जो जिस तरह से आरोप हाय तो अब मचाई है पूरे भारत में तो हम तो कह ले पहले अपना घर जाकना चाहिए कि उनके मनोज तिवारी जी जो लाइंगा बेटियों के लाइंगा को रिमोट से उठा रहे हैं नौ साल के सासनकाल में भारत में बेटियां अत्मानित हुई है भारती जंता पाटी घवराई है इसलिए इस तरह की बाते कर रही है यह मो अख्यमंत्री नितिश कुमार का बयान आज तक बिवादों में बना हुआ है जिस तरीके से उन्होंने बिधान सभा में जो कुछ भी कहा उससे महिजलाएं असहज हुई वहां बिधान सभा में बैठी लोग हस रहे थे मीडिया से वो बता रहे थे और सुना रहे थे लेकिन व बात को लेकर तमाम लोग समर्थन में हैं जो भी बहुजन नेता हैं समाज फिलारियाां एक समानीिद नेता विधान सभा में ऐसी बते करेगा एस सलीलता भरी बाते करेगा किसी ने सोचा नहीं था। जाकना चाहिए। पहले देखना चाहिए कि उनके मनोज तिवारी जी जो यहां पर दिली प्रदेश के अध्यक्ष रहे हैं और पूरे भारत का स्टार प्रचारक हैं जो लहंगा बेटियों के लहंगा को रिमोट से उठा रहे हैं। जो आप पहले एक बार उसके बारे में उनको सोचना चाहिए और देखना चाहिए। और खास कर भारती जंता पार्टी के लिए और खास कर संग परिबार के लोग के लिए मैं कहना चाहता हूँ। विधान सभा में कौन बोलता है इस करीके से बयान कौन देखा है। देखिए मिस ब्यूटी ये कोई हरकत नहीं था ये सचाई है। परधान मंत्री जी जिर्पा हाथ रख करके बोल दे कि उन्होंने सिलेबस में सेक्स की जानकारी देने की बात कहा है कि नहीं कहा है। जानता है पूरे देख और आप से मैं खास करके पूछना चाहता हूँ जो आप जीस राम के भरोसे आप अपनी नाव पार लगाना चाहते हैं। जानता है पूरे देख और आप से मासीता को जो चरित्रहीन कहा है और अगरी परिशालेने की बात कही गई। जीस रख जूटी कहानिया है तो क्या गूगल पर जो आता है। क्या वो जूट है? क्या लंगा उठाने की बात बलोज दिबारी ने कहा? क्या ये भी जूट है? क्या मनिपूर में तीन वहिना तक नेकेट वीडियो प्रधान मंत्री पियों में अफिस कर्याल है देखा क्या वो भी जूट है क्या कानपूर दिहात में बेटियों के साथ जो हुआ क्या वो भी जूट है आप बताओ इस देश में ये दस साल के सासनकाल में सारे नौ साल के सासनकाल में अगर सबसे जादा अगर भारत में बेटि इसकुमार जी को इसलिए इतना हायतोबा किया जा रहा है इतना बदराम किया जा रहा है मिडिया में बाते रोज कही जा रही है ताकि जो 65% पिछडों और दलितों को आरक्षन दिया है उनके साती पर कलेजा पर साप लोट रहा है इसलिए उनकी आज जो उन्होंने एक सासी देश को रोल मोडल बनाया है जिस तरह से जातिय जनकन्ना करा करके भारत का रोल मोडल बनाने का काम किया और भारक्षन का दारा बढ़ा करके 50% से 65% आरक्षन 75% का याकड़ा पर लाने के लिए जब नितीश कुमार जी ने आगे बढ़ाया तो एक छोटी सी बात को बात की ब आप आरक्षन की बात कह रहें जा भी नोकरियां आज की तारीख में है जो बिहार को आप जानते हैं जिस राज के नितीश कुमार जी मुख्यमंत्री है उस राज कृसी प्रधान राज है वहां कृसी ही उद्धोग है आप देखिये कि कृसी आज कहा है आज 15 साल से 20 साल से उस सुबे के मुख्यमंत्री है नितीश कुमार जी ने एक राज को एक मोडल देने बनाने का काम किया है विकास का मोडल जो बनाने का काम किया है आरक्षन का मोडल बनाने का काम किया है बिहार खाली हो गया है सर पूरा बिहार अलग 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 राजियों में जाके बसा ये भी एक रोल मोडल है जो पचीस हजार आए तक किसी राज में वेकंसी नहीं हुई लेकिन नितीस को आर जी एक लाग पैटीस हजार लोग को जौनिंग देने का काम किया उस पर भी लोग को बहुत चिंता होने लगी और हाय तबा मचाने लगे वो लोग हाय हाय करने लगे और नितीस की परतिभा को और नितीस की जो ताकत है नितीस की सोच को दबाने का प्रयास किया गया तो वह आपको असपस रूप से बता दू नितीस की के लोग प्रियता से घवरा गया है भारती जनता पाड़ी घवरा ही हुई है इसलिए इस तरह की बाते कर रही है जो भी इसके पहले कुछ शिक्षकों की जो बहाली हुई थी जो परकिरिया था जिसको सुधार कर लिया गया है अभी BPS से परिशा हुआ है अगर आप भी मैं कहता हूँ आप जाए आपके निशनल दस्तक का बहुत बड़ा आपका वहाँ बिहार में आपका बहुत बड़ा आ जो हुआ है उन सिक्षकों को जाकर देखिए BPS से बहाली हुई है और BPS से बहाली होना आप समझ लिजे यह कोई साधारण बात नहीं है वो उन बातों को छोड़ दीजे होता है कमिया जहां लोग काम करता है उनमें कमी होती है मैं मानता हूँ इस बात को लेकिन उनसे अच् आदित्यनाथ चाहती है बोलती है योगी जैसा CM हमें दे दो लेन जोगी इजको अगर है CM जोगी को आप P.M. मनाने की बात चल रही है आप छुपा छुपा के बोल रही है मैंडम मैं कहरा हूँ कि जोगी जी को ही आगे किया जा रहा है यह मोधी का बड़ा अपमान है यह म सब्दे का खेल चुहा बिली का खेल संध परिवार खेल रहा है और भारती जन्ता पाटी में भी अंदर से जो कुछ बैठे हुए ब्रावन नेता उनकी जफर जंतर चल रहे हैं राम लक्षमन है मोधी योगी और मोधी राम लक्षमन है तो मैं कह दूँ आपको यह होड क्यों मची है मोहन भागबन जी ने ब्यान ऐसा कियो दिया मोहन भागबन जी ने तो कहा कि हम किसी का ठीका लेकर के लए बैठे हैं और अरेसेस का कोई ऐसा एजेंडा नहीं है कि एक ही आग्वी को कोई हम जीवन वन उनको प्रधान मंत्री बनाएंगे सीधा सीधा मोधी जी की औ नहीं दपता है आरेसेस का जब तक रिमोट नहीं देता तब तक परदा नहीं उठता है जब परदा उठता है तब परधान मंत्री का चेहरा आता है इसलिए परदे की पीछे आरेसेस है आरेसेस इस देश को चला रहा है जो इस देश को बाटना चाहता है जो इस देश में नफरत का महौल बनाना चाहता है, जो इस देश को हिंदू राष्ट में अच्छी बात है, सब यहां पर सब के घर में ताले नहीं होंगे, इतना संपन राष्ट होगा, अच्छी नीतिया होंगी, सब लोग खुशी संपन रहेंगी, हम तो देखे हैं, हम देखे भी हैं, आदेख रहें, और हमारे आप के पुर्खे भी देखे होंगे, कि जब रामराज था, तो रामराज में तो हमने संभूक का बद देखा है, एक दलीत, एक दलीत अगर एक अच्छी बात कर ले, सिक्षा की बात कर ले, ग्यान की बात कर ले, तो उन्हें मृतु दंड दे जाती थी अगर कोई बेद की बात कर ले अगर कोई दलित और पिछडा तो उनको कान में सिसे पिला देते थे अगर कोई बेटिया आज भी अगर परदे की बाहर निकल दिया जाए तो चरित्रहीन बदाकर उनकी उनकी हत्यक कर दी जाती थी हम तो रामराज देखा है जहां बेटियों के सती परथा पर रखा गया है जहां बेटियों को पुजा के अधिकार से बंचित रखा गया है हम क्या उसी रामराज को आप लाना चाहती हो जहां बेटियों कभी चोका से चोकी पर निकाइन कलने नहीं दिया, आप उसी रामराज की बात करना चाहती हो, जहां बेटिया देवदासी पर्था की सिकार हुई है, क्या वही देवस्था को रामराज लाना चाहते हैं, आप आज एक तरफ बड़ा दर्द होता है, कि नितिश जी ने जो बोल दिया, वो महिलाओं की बड़ा आपमान हो गया, तो मैं कहना चाहता हूँ, सतिय उन्सुया के साथ जो हुआ, क्या वो अपमान नहीं है, क्या गौतम रिशी के साथ हुआ, क्या वो अपमान नहीं है, क्या सीता के साथ जो हुआ, क्या वो अपमान नहीं है, क्या सीता के साथ जो हुआ, क्या वो अगर बताओ आप सम्मिधान अगर देश से चलता तो आप से मैं पूछना चाहता हूँ क्या इस देश को आप गिर्वी रख देते क्या रेलवे गिर्वी हो जाती कोईला गिर्वी हो जाता आप बोते सारे MTNL गिर्वी रख दियते या आप BSNL बेच देते या बंदरगाह को बेच देते या आप सारे रेलवे को बेच देते बताओ इस देश में क्या बचा है इस स तो परधान मंत्री जी हम समझते हैं कि आपको भी खतम कर देते, YouTube को भी अपने अंदर में लेकर खतम कर देता, आपकी समाचार नहीं चलती, आपका चैनल नहीं चलता, इसलिए लोकतंत्र को अगर बचाना है, तो संबिधान को बचाना पड़ेगा, क्यों संबिधान आज सब हो रहा है, और पांच में एक भी राज्यों में भारती जन्ता पाटी नहीं आ रही है, पूरे भारती जन्ता पाटी में, आप चले जाएए, एही बगल में भाजपा की ओफिस है, बातम चाया हुआ है, भारती जन्ता पाटी में मातम है, दूख में है, भारती जन्ता पाट जन्गर्णा की बात की थी नितीश कुमार ने उसको दबाकर उनकी जो बयान बाजी थी उसे उचाल दिया गया और उस काब जो रो सब्जों से पूरे भारत में विरोध किया बीजेपी ने बढ़ चड़ कर इसका विरोध किया और इसे माना जा रहे हैं कि शायद उनकी करना चाहते हैं तो निस्तन दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेट कलर के सब्सक्राइब बटन को दवाएं फिर बेल आइकन की घंटी दवाएं निस्तन दस्तक को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख़बर को शेर करें लाइक करें कमेंट जरूर करें